हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel EPF and ESIC expert में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि बहुत से हमारे भाई बहन ऐसे हैं जिन्हें नहीं पता कि PF का पैसा कैसे चेक किया जाता है, PF के पासबुक में उनका कितना पैसा जमा हो चुका है, कंपनी द्वारा कितना पैसा जमा किया जा रहा है। वही आज मैं आपको बताऊंगा कि आप एक एक चीज़ चेक कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। किस तरीके से आप अपना पैसा चेक कर सकते हैं, किस तरीके से कंपनी द्वारा कितना पैसा जमा हो रहा है वो आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम EPF और ESIC से रिलेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देरी करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं लेके चलता हूं आपको डेस्कटॉप की स्क्रीन पर। दोस्तों अभी हम आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली गूगल में सर्च करना है मेंबर पासबुक। दोस्तों जैसे ही आप मेंबर पासबुक सर्च करेंगे आपको पहली ही लिंक को क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो मेंबर पासबुक का जो ऑफिशियल पेज है वो खुल जाएगा। दोस्तों इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से जाकर डायरेक्ट आप इसे ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हमें यहाँ पर डालना होगा अपना यूएन नंबर और पासवर्ड, जो भी आपका पासवर्ड है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर अपना यूएन नंबर और पासवर्ड और कैप्चा डाल लेते हैं। दोस्तों हमने अपना यूएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा फिल कर लिया है। अब हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे हमारा यूएन का मेंबर पासबुक का पेज ओपन हो चुका है और इसमें हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा मेंबर आईडी। दोस्तों यहाँ पर देखिए हमें एक ही आईडी शो हो रही है। बहुत से लोग दो या तीन कंपनी में काम कर लेते हैं तो उनको सिलेक्ट करना होता है। तो दोस्तों अभी हम एक ही कंपनी में काम कर रहे हैं तो हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको जाना है व्यू पासबुक पर, ओल्ड फुल वाली पर। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों अभी आपको अमाउंट शो हो रहा है जैसे कि 46845, यानी कि ये टोटल बैलेंस है। टोटल एम्प्लॉय बैलेंस हमारा इतना है और employer बैलेंस इतना है। इन दोनों का जो टोटल है वो हमें यहाँ पर शो हो रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है। राइट साइड में आप देखेंगे पेंशन कंट्रीब्यूशन, यानी कि राइट साइड में जो अमाउंट आपको नीचे दिख रहा होगा यहाँ पर राइट साइड में, वो आपका पेंशन का पैसा है। तो दोस्तों ये पेंशन का पैसा और ये वाला जो टोटल पैसा है, इसका जो टोटल होगा वो आपका एक्चुअल पैसा होता है। दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि आप अपना पैसा भी चेक कर सकते हैं, आपकी जो भी सैलरी है उसका 12% कितना हो रहा है, कितना काटा जा रहा है आपकी कंपनी द्वारा, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। कुछ कुछ लोगों का कम भी होता है, किसी लोगों का ज़्यादा होता है, तो आप ऐसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो पैसा है टोटल बैलेंस और ये पेंशन का पैसा है, ये दोनों का जो टोटल होता है वो आपका पैसा कहलाता है कि आपका PF में इतना पैसा अभी तक जमा हो चुका है। दोस्तों आप इस पासबुक को डाउनलोड भी कर सकते हैं, यहाँ से जाके आप क्लेम स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। अगर आपने कोई क्लेम किया है ऑनलाइन तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी हमने कोई भी क्लेम नहीं किया है तो यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी PF की पासबुक चेक कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना और बेल आइकन को आप जरूर प्रेस करें, जिससे जो भी नई नई अपडेट्स है वो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलती रहे। धन्यवाद, जय हिंद।